नमस्कार दोस्तों, जय श्री कृष्ण, राधे राधे। दोस्तों, हिंदू धर्म में अन्न को देवता मानते हैं, इसलिए हमें इसका सम्मान करना सिखाया जाता है। अन्न उगाना जितना कठिन होता है, उतना ही आसान होता है उसे बर्बाद करना। श्री कृष्ण कहते हैं कि हर जीव को भोजन चाहिए, उसका एकमात्र स्रोत भोजन है। मनुष्य का स्वभाव भोजन से नियंत्रित होता है, इसलिए व्यक्ति को सदैव सात्विक भोजन खाना चाहिए। हमारे प्राचीन vastu Shastra में खाना बनाने के कुछ नियम भी हैं। भोजन बनाते समय वास्तु के नियमों का पालन करना आवश्यक है। Vastu Shastra में खाना बनाने की दिशा, खाना बनाने का समय और खाना खाने का समय जैसे महत्वपूर्ण नियम बताए गए हैं। दोस्तों, हर हिंदू घर में खास रोटी बनानी चाहिए। पृथ्वी का आकार गोल है तो रोटी का भी गोल होना चाहिए। देवी देवताओं को भोग चढ़ाते समय गोल रोटी ही बनानी चाहिए, रोटी को टुकड़े नहीं करना चाहिए। शास्त्रों के अनुसार रोटी बनाते समय कुछ महत्वपूर्ण बातें याद रखनी चाहिए। रोटी बनाने में आटे का प्रयोग होता है। यदि आप आटा गूंथते समय कुछ डालते हैं तो मां लक्ष्मी प्रसन्न हो जाएगी। आटा बनाना भी एक कला है। घर की स्त्रियां अपने हाथों से आटा गूंजते हैं तो उसमें सकारात्मक ऊर्जा आती है। आटा गूंथते समय मन में मां लक्ष्मी का ध्यान करते हुए परिवार के कल्याण की भावना मन में रखनी चाहिए। सच्ची श्रद्धा और प्रेम से बनाई हुई रोटी घर में सुख समृद्धि लेकर आती है। Vastu Shastra के अनुसार आटा गूंथते समय उसमें कुछ महत्वपूर्ण चीजें अवश्य डालनी चाहिए, जिसके बारे में आज हम आपको बताने जा रहे हैं। अगर आप नित्य आटा गूंथते समय उसमें ये चीजें मिलाते हैं तो आपको निश्चित ही शुभ परिणाम प्राप्त होंगे। मां लक्ष्मी आपसे अत्यंत प्रसन्न होगी और घर में सुख समृद्धि आएगी। तो चलिए जान लेते हैं रसोई घर में भोजन बनाते समय कौन से नियमों का पालन करना चाहिए और आटा गूंथते समय उसमें कौन सी चीजें डालनी चाहिए। दोस्तों, हम खाना मुख्य रूप से घर के रसोई घर में ही बनाते हैं, इसीलिए सबसे पहले तो हमें यह देखना चाहिए कि हमारा रसोई घर Vastu Shastra के नियमानुसार सही जगह पर बना हुआ है या नहीं। Vastu Shastra के अनुसार हमारे घर में रसोई घर हमेशा दिशा में होना चाहिए, अर्थात पूर्व और दक्षिण के मध्य की दिशा में रसोई घर होना बहुत ही शुभ फलदायी होता है। इस दिशा में रसोई घर होने से खाना बनाने वाले व्यक्ति का स्वास्थ्य अच्छा रहता है और उसे खाना बनाने में उत्साह भी आता है। वास्तु के अनुसार अगर रसोई घर दक्षिण पूर्व की दिशा में हो तो मां लक्ष्मी की कृपा बनी रहती है। साथ ही हमें इस बात का भी ध्यान रखना चाहिए कि हमें हमेशा पूर्व और उत्तर दिशा की ओर मुख करके भोजन ग्रहण करना चाहिए। इस दिशा में मुख करके भोजन करने से मनुष्य के जीवन में कभी दुर्भाग्य नहीं आता है। भोजन बनाते समय ध्यान रहे कि भोजन कभी भी क्रोध की अवस्था में अथवा दुखी मन से नहीं बनाना चाहिए। भोजन बनाते समय मन को शांत रखना चाहिए और प्रत्येक क्षण मां अन्नपूर्णा का स्मरण करना चाहिए। प्रसन्न मन से बनाया हुआ भोजन देवी देवता स्वीकार करते हैं और आशीर्वाद प्रदान करते हैं। क्रोध की अवस्था में भोजन बनाने से भोजन में नकारात्मक ऊर्जा व्याप्त हो जाती है।
श्री कृष्ण कहते हैं, भोजन करते समय भी हंसना नहीं चाहिए और क्रोध भी नहीं करना चाहिए। पहले थ्री निवाले खाते समय बोलना नहीं चाहिए और भोजन का कभी अनादर नहीं करना चाहिए। खाना बनाते समय रसोई घर हमेशा साफ और स्वच्छ रहना चाहिए और भूल कर भी कभी बाहर पहनने वाले चप्पल और जूते रसोई घर में नहीं लाने चाहिए। रसोई घर में लक्ष्मी का निवास होता है। इस स्थान पर गंदगी होना दरिद्रता की निशानी होती है। जिससे स्थान पर लक्ष्मी होती है उस स्थान को हमेशा ही स्वच्छ रखना चाहिए। अगर रसोई घर स्वच्छ हो तो कभी दुख दरिद्रता का सामना नहीं करना पड़ेगा। अस्वच्छ तरीके से बनाए गए भोजन का भोग भगवान कभी स्वीकार नहीं करते हैं। भोजन बनाते समय यदि वाद विवाद किया जाए या फिर मुंह से अपशब्द निकाले जाते हैं तो ऐसे खाने का खाने वाले की शारीरिक और मानसिक स्थिति पर बुरा प्रभाव पड़ता है। खाना बनाते समय उसे बार बार छक कर नहीं देखना चाहिए। इससे खाना झूठा होता है, जिसे किसी अन्य व्यक्ति को खिलाने से हमें हानि होती है और भगवान को तो अपना झूठा खाना प्रसाद के रूप में खिलाना महापाप के समान है। शास्त्रों के अनुसार बिना नहाए कभी भोजन नहीं बनाना चाहिए और ना ही करना चाहिए। भोजन हमेशा ही स्नान करके शुद्ध होकर ही बनाना चाहिए। रसोई घर में चूल्हा जलाते समय अग्निदेव का स्मरण अवश्य करना चाहिए। ऐसा करने से अग्निदेव प्रसन्न होते हैं और मनुष्य को दीर्घ आयु की प्राप्ति होती है। मां अन्नपूर्णा का स्मरण करते हुए भोजन बनाने से घर में कभी भी अन्न और धान्य की कमी नहीं रहती है। वास्तुशास्त्र के अनुसार भोजन कभी भी टूटे फूटे बर्तनों में नहीं करना चाहिए। भोजन हमेशा ही स्वच्छ बर्तनों में करना चाहिए। हाथ पर लेकर रोटी कभी नहीं खानी चाहिए। रोटी को हमेशा बर्तन में रखकर ही खाना चाहिए। हाथ पर रखकर रोटी खाने से दुर्भाग्य आता है। कढ़ाई में अथवा तवे पर कभी भोजन नहीं करना चाहिए, इससे राहु दोष उत्पन्न होता है। आइए अब हम जानते हैं आटा गूंथते समय हमें किन बातों का ध्यान रखना चाहिए और आटा गूंथते समय उसमें क्या डालना चाहिए जिससे मां लक्ष्मी की कृपा हमें प्राप्त हो। दोस्तों, कई महिलाओं की यह आदत होती है कि वह समय बचाने के लिए एक साथ दो समय का आटा गूंथ कर रखती हैं। सबसे पहले तो ध्यान रखें कि कभी भी आवश्यकता से ज्यादा आटा मल कर ना रखें। गूंद कर रखा हुआ आटा घर में नेगेटिविटी लाता है। गूंद कर रखे हुए आटे से बीमारियों को आमंत्रण मिलता है। साथ ही इस आटे की रोटियां खाने से व्यक्ति के मानसिक स्वास्थ्य पर भी इसका दुष्प्रभाव पड़ता है। गूंथा हुआ आटा बुरी शक्तियां को भी आकर्षित करता है। इसीलिए जरूरत से ज्यादा आटा मल कर रखने से घर पर अशुभ प्रभाव पड़ता है। हिंदू धर्म के अनुसार जब भी घर में किसी की मृत्यु होती है तो मृत आत्मा की भूख को शांत करने के लिए आटे के छोटे-छोटे गोले बनाकर उन्हें पानी में बहाया जाता है। इसे पिंड कहते हैं और इन गोलियों पर किसी तरह का निशान नहीं बनाया जाता है। इसीलिए महिलाएं रोटी बनाने के लिए आटा गूंदने के बाद जब आटे का गोला बनाती है तो उस पर अपनी उंगलियों से निशान जरूर बना देती है, जो यह दर्शाता है कि यह आटा मृत व्यक्तियों के लिए नहीं है बल्कि घर के सदस्यों के लिए ढा गया है।
आप आटा गूंदते समय उस पर श्री अवश्य लिखें अथवा ओम अवश्य लिखें। इसके आपको बहुत ही शुभ परिणाम प्राप्त होंगे। मां लक्ष्मी की कृपा आपको प्राप्त होगी। दोस्तों, रसोई घर में आटे की पहली रोटी गौमाता की और आखिरी रोटी कुत्ते के लिए निकाली जानी चाहिए, जिससे घर में कभी दोष निर्माण नहीं होगा। गाय को रोटी खिलाने से माता कामधेनु का आशीर्वाद मिलता है और हर मनोकामना पूर्ण होती है और कुत्ते को आखिरी रोटी खिलाने से सभी ग्रह दोष समाप्त होते हैं। दोस्तों, आटा गूंदते समय हम उसमें नमक तो मिलाते ही हैं, लेकिन यदि नमक के साथ थोड़ा सा घी और चुटकी भर शक्कर भी मिला दें तो ये बहुत शुभ होता है। सफेद चीजें शुक्र और चंद्रमा से संबंधित हैं, जैसे शक्कर, नमक, आटा और वागी। इसलिए हमारे शुक्र ग्रह और चंद्र ग्रह को ये चारों वस्तुएं मिलकर मजबूत करती हैं और हमें उन दोनों के सभी लाभ मिलते हैं। इस प्रकार दोस्तों, vastu Shastra में रसोई घर में बनाए जाने वाले भोजन के बारे में महत्वपूर्ण जानकारी दी गई है। अगर ये जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक जरूर करें, comment{/comment} में जय श्री कृष्ण अवश्य लिखें, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। और हाँ, इस वीडियो से कोई भी सवाल है तो आप comment{/comment} बॉक्स में जरूर लिखें और आपके पास कोई भी सवाल नहीं तो यस लिखें, क्योंकि यस लिखने से वीडियो बनाने का मोटिवेशन मिलता है। धन्यवाद।